पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन mohsin naqvi साहब की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और rohit sharma के हवाले से उनसे सवाल हुआ। rohit sharma के बारे में थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं ताकि कुछ लोगों को अगर नहीं पता पता चल जाए। rohit sharma ने दो रोज पहले बोला कि पाकिस्तान और भारत आईसीसी इवेंट में तो खेलते हैं, अगर मिलके सीरीज भी खेल लेंगे तो क्या बुराई है। सीरीज के मतलब वो कह रहे हैं मैं सिर्फ क्रिकेट की बात करता हूँ, it should be battle between ball and bat, ये उन्होंने बोला। और उन्होंने बोला कि पाकिस्तानी जो क्रिकेटर हैं, जो खासकर बॉलर्स हैं, बहुत तगड़े हैं, उनके साथ टेस्ट क्रिकेट खेलेंगे तो बहुत मजा आएगा और ये किसी न्यूट्रल वेन्यू पे हो सकती है और ये बड़ी शानदार सीरीज हो सकती है। बड़ी अच्छी उन्होंने स्टेटमेंट दी थी। उसके बाद इस स्टेटमेंट को दो रोज हो चुके हैं। अब चूंकि chairman pcb मीडिया के सामने अब आए और खासकर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट के सामने आज लाहौर में उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो उनसे सवाल हुआ कि rohit sharma साहब ने ये स्टेटमेंट दी है जो कि टीम India के कैप्टन है, इस पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का क्या मौकफ है। उन्होंने क्या मौकफ दिया वो मैं आपको इस पे इस व्लॉग में बताऊंगा और उनका छोटा सा क्लिप भी दिखाऊंगा। मगर मुझे एक चीज का हुआ कि आ, मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था ये रिएक्शन chairman pcb का, क्योंकि अमूमन पाकिस्तान ही हमेशा आवाज उठाता है कि यार खेलो, सीरीज होनी चाहिए, पाकिस्तान India बला बला, हमारे क्रिकेटर्स भी बोलते हैं। अब भारत से आई, उस पर chairman pcb ने बहुत ही एक जिसे बोलते हैं तहम्मुल वाला जवाब दिया और मुझे लगता है कि वाइज रिएक्शन था ये chairman pcb की तरफ से और ठीक रिएक्शन था। इन्होंने बहुत पैनिक होकर या बहुत जिसे बोलते हैं एक्साइटेड होकर कुछ चीज के ऊपर नहीं बोले। उन्होंने एक, एक जो chairman pcb को या चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड को जो स्टेटमेंट देनी चाहिए एग्जैक्टली वही स्टेटमेंट दी। आ, अच्छी भी थी और बड़ी बैलेंस स्टेटमेंट भी थी। वो ये उन्होंने बोला कि हाँ मैंने भी सुनी है ये वाली बात, और यानी मैं इनको वर्ड टू वर्ड मफहूम बताना चाह रहा हूँ एक्चुअली मैं आपको। उन्होंने बोला मैंने भी सुनी है, एक उन्होंने इस तरह की बात की है और हमें वो प्रपोजल दें, we are ready, लेकिन ये बात तय है कि चैंपियंस ट्रॉफी यानी 2025 फेब तक कोई विंडो नहीं है, इसलिए यहां तक तो ये हो नहीं सकती, उसके बाद आ, मतलब पॉसिबल हो सकती है। और फिर उन्होंने बोला कि एक बार टीम India पाकिस्तान आए यानी चैंपियंस ट्रॉफी खेले, उसके बाद वो प्रपोजल दे, वो पाकिस्तान में सीरीज खेलना चाहते हैं या कहीं और खेलना चाहते हैं, हम रेडी हैं।
rohit sharma है, उनका भी बयान सामने आया है कि वो पाकिस्तान के साथ टेस्ट सीरीज खेलना चाहते हैं। इस हवाले से क्या अमली इकदाम करेंगे पाकिस्तान India की सीरीज के लिए, कोई न्यूट्रल वेन्यू पर अगर हो सके? अगर पाकिस्तान India में नहीं भी हो
देखें, अगर कोई ऑप्शन आएगी तो हम ज़रूर कंसिडर करेंगे। अ, इस टाइम तो हमारा सारा टारगेट है कि हम चैम्पियंस ट्रॉफ़ी तक तो अभी हमारा टीम बिल्कुल जैम पैक्ड है, चैम्पियंस ट्रॉफ़ी तक किसी भी जगह पे कोई ऐसा स्लॉट नहीं है जहाँ पे हम जा सकें। तो एक दफ़ा वो आए यहाँ पे इंशाअल्लाह ताला और उसके बाद हम बैठेंगे और कोई प्रपोज़ल आएगी, चाहे पाकिस्तान में हो चाहे कहीं पे भी हो, हम देखेंगे उसको।
तो ये बड़ी बैलेंस स्टेटमेंट थी उनकी और आ, मतलब उन्होंने जिसे बोलते हैं ना कि एक सही नपी तुली एक बात की उन्होंने, और साथ में ये पैगाम भी दे दिया कि भाई सीरीज तो ठीक है बट आप चैंपियंस ट्रॉफी खेलने भी पाकिस्तान आए, उसके बाद फिर हम बाकी बात जो है वो भी कर लेंगे। सीरीज तो मतलब एक नेक्स्ट स्टेप है ना, चैंपियंस ट्रॉफी आईसीसी का इवेंट है। वैसे मैं एक बात बता दूं, rohit sharma की स्टेटमेंट के बाद मैं मुझे बहुत उम्मीद बनी है कि चैंपियंस ट्रॉफी के लिए चैंपियंस ट्रॉफी के लिए टीम India जो है वो पाकिस्तान आएगी। और फ्रैंकली स्पीकिंग अगर मैं India या पाकिस्तान से ना होता तो मुझे एज ए क्रिकेट फैन बड़ी खुशी होती कि यार India की टीम पाकिस्तान गई और सेम पाकिस्तान की टीम पहले खैर वर्ल्ड कप खेलने जा ही चुकी है, India की टीम पाकिस्तान आएगी, ये बड़ी खुशी की बात है।
पाकिस्तानी क्रिकेट फैंस के लिए भी और काफ़ी इंडियन फैंस में जो खुश हैं, बहुत से लोग हैं जो शायद इसके ऊपर दूसरा रद्द-अमल भी दें, बट मैं बहुत से को जानता हूँ, बहुत से स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट जो मेरे दोस्त हैं India से, वो भी चाहते हैं कि पाकिस्तान आए India की टीम, और इनमें बहुत सीनियर सीनियर जर्नलिस्ट के नाम भी शामिल हैं। वो इसलिए चाहते हैं कि यार वो भी चाहते हैं कि आकर यहाँ पर मतलब पाकिस्तान आके टूर के, जैसे मुझे बहुत शौक है कि India पाकिस्तान जाए या कोई सीरीज हो तो हम दोबारा India जाए जा पाएँ और वहाँ देखें। मैं एक्चुअली दो बार टूर कर चुका हूँ, बट अनफॉर्चुनेटली क्रिकेट में एक बार भी नहीं कर पाया। तो ये मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि वहाँ पे भी ये रेसिप्रोकल हो। जब ये सीरीज खत्म हुई उसके बाद जाके मैं इस फील्ड में आया हूँ स्पोर्ट्स जर्नलिज्म की 2009 में, उस कोई सीरीज नहीं हुई दोनों के बीच में, कहीं न्यूट्रल वेन्यू पे भी नहीं हुई। तो ये बड़ा मुझे सबसे अच्छा मजा आता है। मैंने एशिया कप कवर किया, दो, दो तीन T twenty world cup cover कर लिए जिसमें India पाकिस्तान मैचेस हुए, उसका एक एनवायरनमेंट ही अलग होता है, काम करने का एक you know कि एक अलग ही सेंसेशन होता है और आपको एक अलग मजा आ रहा होता है, फैंस के साथ इंटरेक्शन आपका अलग होता है। पाकिस्तान का ऑस्ट्रेलिया के साथ हो बड़ा टफ मैच हो सकता है, India का ऑस्ट्रेलिया के साथ बड़ा टफ मैच हो सकता है, मगर फैंस इंटरेक्शन और वो सब चीजें वो वो बनती नहीं है बात। और ये बात मैं नहीं कह रहा, ये आईसीसी भी मानता है, इसलिए वर्ल्ड कप के मैच में India पाकिस्तान का पहले ही रख लेते हैं कि बाद में हो सकता है कि टीम ना आगे जाए, रोड़ा ना पे, तो इसलिए। तो दोस्तों मुझे लगता है कि chairman pcb ने एक अच्छी, उन्होंने भी अच्छा पॉजिटिव रद्दअमल भी दिया और उनको welcome भी किया एक तरह से rohit sharma को, साथ में ये पैगाम भी दे दिया कि पायन तुसी पहले चैंपियंस ट्रॉफी खेलन ते आओ ना इत्थे, बाद च फिर गल अगली भी कर लांगे। तो ये मुझे लगता है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन हैं, ये चूंकि ये वजीर दाखिला भी, इंटीरियर मिनिस्टर भी हैं और इनकी पोजीशन बाकी chairman pcb की निस्बत बहुत स्ट्रॉन्ग है और बहुत डिफरेंट है और ये खुद ही फैसला करेंगे, इनको किसी से पूछने की जरूरत ऐसा है नहीं। इतनी स्ट्रॉन्ग पोजीशन में पॉलिटिकली भी, मिनिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से भी और हर तरह से भी वो इतने स्ट्रॉन्ग हैं, तो वो, वो अपने तन तनहा ही डिसीजन कर सकते हैं कि क्या करना है उनको। तो ये क्रिकेट के लिए बेहतर भी हो सकता है, खुदा ना खास्ता अगर ये चीज़ उसमें आ गई कि सोलो डिसीजन हो रहा है, वन मैन शो हो रहा है, तो गलत भी हो सकता है, but time will tell. But at the moment ये स्टेटमेंट उनका जो रद्द-अमल था वो मुझे बहुत पसंद आया और बहुत ठीक रहा। और जो चीज़ गलत होती है उस पर हम तनकीद भी करते हैं, जो चीज़ अच्छी है वो उसकी तारीफ भी करनी चाहिए। ऑफकोर्स बैलेंस जर्नलिज्म तो यही होती है। तो मुझे लगता है उन्होंने welcome किया rohit sharma की स्टेटमेंट को और उन्होंने साथ में ये भी कह दिया और ये उम्मीद भी दी और पाकिस्तानी फैंस को भी और उनको India को भी पैगाम दिया कि पाइन असी चैंपियंस ट्रॉफी उत्ते अपने स्टैंड पे खड़े हैं कि जनाब तुहानू आना है। और मुझे लगता है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को बीसीसीआई से बात करने की जरूरत नहीं इस मामले को लेकर, ये आईसीसी का मैटर है, आईसीसी का इवेंट कर रहा है ना पाकिस्तान, तो सिर्फ फैसिलिटेट कर रहा है और होस्ट कर रहा है। टीमें किसने आना है किसने नहीं आना, ये पाकिस्तान की सरदर्दी नहीं है, ये आईसीसी की सरदर्दी है। और अगर India नहीं आता वो पाकिस्तान को इनकार नहीं कर रहा, वो आईसीसी को इनकार कर रहा है, ये समझने की बात है। और दूसरा मुझे लगता है कि rohit sharma की ये स्टेटमेंट आना भी आम फैंस के लिए एक क्रिकेटर बोल रहा है, बट ये पहले कभी कोई स्टेटमेंट इस तरह की नहीं है। It's mean कि शायद वहां पर भी थोड़ी बर्फ पिघल रही है, एनवायरनमेंट थोड़ा चेंज हो रहा है। और I guess के ये जो इलेक्शंस हो रहे हैं India के अंदर, उसके बाद नई गवर्नमेंट बज़ाहिर लग रहा है कि नरेंद्र मोदी जी की ही आएगी, बट डिफरेंट हो सकती है इस बार और कहानी चेंज हो सकती है और नई गवर्नमेंट के बाद मामला तय हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर शरीफ शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत है तो इनके मोदी जी के साथ अच्छे ताल्लुकात भी रहे हैं माजी में, अगरचे उसके बाद एक गैप ज़रूर पड़ गया। तो मुझे लगता है कि चीज़ें बेहतर हो रही हैं। बीइंग स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट मुझे इस चीज़ की खुशी होगी कि चैंपियंस ट्रॉफी पूरे रंग के साथ जहां पाकिस्तान के अंदर हो, न्यूट्रल वेन्यू वाला मज़ा नहीं रहेगा, खासकर पाकिस्तानी फैंस के साथ ये ज़्यादती होगी। तो दोस्तों आपको chairman pcb का ये रिएक्शन कैसा लगा, अपनी राय कमेंट की सूरत में जरूर बताइएगा। मेरी तरफ से अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।